एक दिन ओसकर को पता चलता है कि एलफ्रेड और मारिया के बीच एफेर चल रहा है जहाँ पर मारिया एलफ्रेड को दिलो जान से चाहती थी लेकिन एलफ्रेड मारिया को बस इस्तेमाल कर रहा था जिसको जानने के बाद मारिया काफी दुखी हो जाती है और रोने लगती है थोड़ी दिर बाद पुलिस ओफिसर उसे ढूनते हुए वहाँ पर आता है और एना से उसके बारे में पूछता है लेकिन एना उन्हें बताती है कि जोसेफ उस तरफ भागा है जिसके बाद वो पुलिस ओफिसर जोसेफ को ढूनने के लिए वहाँ से जाने लगते हैं पर इसके बाद से जोसेफ एना के साथ ही रहने लगता है और ऐसे ही और एक साल गुजर जाता है वो दोनों अभी भी पुलिस से छुपकर रह रहे थे लेकिन एक दिन पुलिस ओफिसर जोसेफ को पकड़ लेते हैं और उसके उपर अंधा दुन गोलिया चलाने लगते हैं जिस वज़े से जोसेफ पुलिस से बचने के लिए पानी में कुद जाता है और इसके बाद से वहाँ पर किसी को भी जोसेफ के बारे में कुछ भी पता नहीं चलता कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि जोसे पानी में डूब कर मर चुका है और कुछ लोग सोचते हैं कि जोसे पुहां से एमेरिका भाग गया है और एमेरिका में एक आलिशान जिन्दगी जी रहा है दूसरी तरफ एना काफी मुश्कीलों का सामना कर रही थी और बाजार में फल और सबजी बेचकर किसी तरीके से अपनी और अपनी बेटी का पेट पाल रही थी इधर उसकी बेटी एगनेस अपने कजन जॉन से प्यार करती थी लेकिन उसकी शादी एक जर्मन सेफ एलफरेड के साथ हुई थी जिस वज़े से कुछी दिनों के अंदर वो एक बच्चे को जनम देती है जिसका नाम वो आसकर रखती है अब पैदा होने के बाद आसकर रोना बंद नहीं कर रहा था जैसे कि वो पैदा होना ही नहीं चाता लेकिन एगनेस जब उसे तीन साल की उमर में एक ड्रम देने का वादा करती है तब ही वो रोना बंद कर देता है इसके बाद ऐसे ही तीन साल गुजर जाता है और आसकर के तीन साल के बड़े पाटी में एगनेस उसे एक ड्रम गिफ्ट करती है जिसको पाकर आसकर काफी खुश हो जाता है और उस ड्रम को बजाने लगता है इसी दोरन ओसकर अपने बड़े पाटी में बड़े लोगों को शराब पीते हुए देखकर उसके उपर बुरा प्रभाब पड़ता है और उसे बड़े लोगों के उपर घिना जाता है जिस वज़े से वो फैसला करता है कि वो कभी भी बड़ा नहीं होगा और वो हमेशा ऐसे ही छोटा बन कर रहेगा इसलिए वो एक कठोर प्रतिगा लेता है और छद से कूच जाता है उस दिन के बाद से औसकर एक बच्चा ही रह जाता है और उसकी फिजिकल ग्रोथ भी बंद हो जाता है वो अपने साथ हमेशा अपने फटे हुए ड्रम को रखता है और वो उस ड्रम को किसी को भी नहीं देता इसी दोरन एक दिन जब उसके पास से उस ड्रम को छीना जा रहा था तब ही उसे पता चलता है कि उसकी चीखने की ताकत इतना जादा है कि इससे वो किसी भी काँच और कान के पर्दे को फटा सकता है जिसके बाद वो अपने इस अनोखे कला को अपने दोस्तों को भी दिखाता है और ऐसे ही फिर से और तीन साल गुजर जाता है आसकर अभी छै साल का हो चुका था पर आसकर अभी भी उस ड्रम को अपने से दूर नहीं रखता था और कोई भी अगर उस से उस ड्रम को चीनने की कोशिश करता था तो वो चीक कर शीशे को तोड़ देता था दूसरी तरफ उसके माता और पीता बस यही सोच रहे थे कि आसकर बड़ा क्यों नहीं हो रहा है एगनेस हर मंगलवार को आसकर को लेकर सहर जाती है जहाँ पर वो आसकर को एक दुकान में छोड़ कर जौन के साथ मंगलवार में मंगल कारियर करने के लिए जाती है लेकिन एक दिन आसकर अपने मा को जौन के साथ मुझ काला करते हुए देख लेता है खैर इसके बद फिर से और कुछ साल गुजर जाता है और आसकर जब 12 साल का हो जाता है तब उसके माता पिता उसे एक दिन सरकस दिखाने के लिए ले कर जाते हैं वहां पर काफी सारे बॉने लोगों को देखकर आसकर के माता पीता को लगता है कि शायद आसकर भी एक बॉना बच्चा है इसलिए वो बड़ा नहीं हो रहा है अब सो के खतम होने के बाद आसकर वाइगरा नाम की एक बोने आदमी से मिलता है जो कि आसकर को देखकर समझ जाता है कि आसकर उसी की तरह ही एक बोना है साथ ही साथ वो आसकर की कांच तोड़ने वाली अनों की पार को भी देखता है जिसको देखकर वो आसकर को उसके साथ सरकस में काम करने के लिए कहता है दूसरी तरफ आसकर के माता पिता जब आसकर को वाइगरा के साथ बात करते हुए देखते हैं तब ही वो लोग काफी परेशान हो जाते हैं इसके बाद हमें पता चलता है कि Second World War शुरू हो चुका है और पोलन में नाजी जर्मन से ना धीरे धीरे आ रहे हैं और वो लोग जीऊस लोगों के उपर टॉर्चर कर रहे हैं इधर एगनेस ओसकर को जिस दुकान पर छोड़ कर जाती है उस दुकान का मालिक मारकस एक जीऊस था और वो एगनेस को पसंद भी करता था इसलिए वो एगनेस को उसके साथ लंडन चलने के लिए कहता है लेकिन एगनेस उसके साथ जाने से मना कर देती है और अपने घर ब बनने वाली है लेकिन वो इस बच्चे को लेना नहीं चाहती है दूसरी तरफ एल्फरेड को इससे कोई भी फरक नहीं पढ़ रहा था कि इसकी बीवी के गोदाम में किसका सामान है और वो बस एगनेस को जिन्दा रखना चाहता था लेकिन एगनेस इस बोज को लेकर जिन्द वो एक जियूस था थोड़ी दिर बात जब सभी लोग वहां से चले जाते हैं तब ही मारकस एगनेस के कबर के पास आता है और एगनेस को अपनी दिल की बात बताता है इधर सहर में नाजी जर्मन लोग जियूस लोगों के उपर काफी अत्याचार कर रहे थे और वो लोग उनके घर और दुकान को जला देते हैं जिस वज़से मारकस भी दिप्रेशन में आकर जहर पीकर अपनी जान दे देता है लेकिन मारकस के मरने के साथ ही ऑसकर के नए ड्रम पाने का सपना भी तूट जाता है क्योंकि उस सहर में मारकस एकलौता था जो ड्रम बनाता था इसल ये पोश्ट मास्टर जॉन को भी एक गन देकर नाजी जर्मन के साथ उसे लड़ने के लिए कहते हैं। उस दिन वहाँ पर एक काफी भयानक हमला होता है जिससे कि वो पोश्ट मास्टर घैल हो जाता है जो कि इस हमले को लीड कर रहा था। यहाँ पर ऑसकर और जॉन उसे बचानी की काफी कोशिश करता है लेकिन वो दुनों उसे बचा नहीं पाते। इसके बाद नाजी जर्मन सीपाही पूरे पोश्ट ओफिस में आग लगा देते हैं और जॉन के साथ साथ बाकी सारे लोगों को बंदी बना कर उन्हें जान से मार डालते हैं। पर आसकर और मारिया दोनों की ही उमर बराबर थी। जिस वज़े से आसकर मारिया के काफी करीबा जाता है और मारिया को लेकर उसका बिचार भी कुछ अलगी था। बोना केकर गालिया देने लगती है। थोड़ी देर बात जब उसका गुछा सांत होता है तब यो आसकर के पास आकर उससे माफी मांगती है पर बदले में आसकर उसे मार कर वहां से चला जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि मारिया एलफरेड के बच्चे की मा बनने वाली है लेकिन आसकर उस बच्चे को मारना चाता है। पर वो जब उस बच्चे को मारने की कोशिश करता है तब ही मारिया उसे रोक लेती है। इसके बद कुछी दिनों में मारिया एक बच्चे को जनम देती है जिसको पाकर घर के सभी लोग काफी खुश होते हैं सिबाए ओसकर के। देख लिया और सजा के तोर पर उसे जान से मार दिया गया। इधर ऑसकर का दोस्त वाइगरा सेकेंड वर्ड वर्ड वर के वक्त नाजी जर्मन सिपाईयों के लिए काम कर रहा था। इसलिए ओसकर को भी उसके साथ काम करने के लिए कहता है। इमेरिकन सोलजर उस जगे पर हमला करते हैं। और इस हमले के चलते रोजलेती की राम नाम सच्टी हो जाता है और आसकर के पास से उसका एकलोता प्यार भी छिन जाता है। इसके बद आसकर फिर से अपने घर बापस आता है जहाँ पर वो मारिया के तीन साल के बेटे को एक ड्रम गिफ्ट करता है जैसे की उसे बचपन में उसकी माने दिया था। पर मारिया आसकर को पसंद नहीं कर रही थी और आसकर के बापस आने पर उसे थोड़ा भी अच्छा नहीं लग रहा था। पर एक दिन कुछ नाजी जर्मन सीपाही उन लोगों को ढूंटे हुए बेस्मेंट के अंदर आ जाता है और लीना के साथ जबरदस्ती करने लगता है। दुकान को अपने हाथ में लेने के बाद मारियस नहीं एलफरेट के फ्यूनल को समाला क्यूंकि उसकी बीबी और बच्चे भी एक एकसिडेंट में मर गये थे और वो अपने को खोने का दर्द जानता था। जब एलफरेट के फ्यूनल पर आसकर को एहसास होता है कि वो पूरी तरीके से अनात है इसलिए उसे फिर से बड़ा होना होगा। जिस वज़े से वो अपने ड्रम को उस कबर में फेक देता है और तभी एक बच्चा उसके सर पर एक पत्थर मारता है जिससे वो वही परी बेहोश हो जाता है। पर आसकर चिल्ला कर ट्रेन को रोकने की कोशिश करता है पर तभी उसे पता चलता है कि उसके बड़े होने के साथ साथ वो अपने चिल्लाने की आवाज से काश तोड़ सकता था वो सकती भी उसकी चली गई है और दोस्तों इसी के साथ ही इस मज़िदार मुवी की कहानी खत हो जाती है